अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सज्जाद सरफराज़। आज तालीम नफ्सियात, बच्चों की नफ्सियात और तदरीस, चाइल्ड DEVELOPMENT&PEDAGOGY की क्लास नंबर थ्री है। नशोनुमा के उसूल, principle of growth and development का PART2 पढ़ना है। पार्ट वन इससे पहले के वीडियो में आया था, PART2 ये वीडियो के अंदर मौजूद है। तो इसके बारे में आज हमारी क्लास चलेगी, principle of growth and development. ये तस्वीर इससे पहले ही बताया था, इससे पहले भी इसके बारे में एक्सप्लेनेशन मैं करा था। तो डायरेक्ट हम उसूलों की तरफ बढ़ते हैं। तो बाकी उसूल क्या है principle of growth and development के? बाकी उसूल ये है कि इंज़िमाम का उसूल, प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे हम कि इंज़िमाम का उसूल क्या है या इंज़िमाम का उसूल किसे कहते हैं। तो नौज़ायदा बच्चा दूसरों पर इन्हिसार करता है, इसकी बहुत सी सरगर्मी इसके कंट्रोल में नहीं है। यानी कि इस उसूल का मतलब ये है कि नौज़ायदा बच्चा जब बच्चा छोटा होता है तो वो बच्चा बिल्कुल दूसरों पर इन्हिसार करने लगता है, इसकी बहुत सी सरगर्मी इसके कंट्रोल में नहीं है। यानी कि बच्चा जब छोटा होता है तो उसके आ, कोई काम उसके अंडर कंट्रोल नहीं होता, उसको दूसरों की ज़रूरत होती है, वो दूसरों पर डिपेंडेबल होता है। जो कुछ वो सीखता है वो जुज़ की शक्ल में सीखता है, ये इम्पोर्टेंट है। जो कुछ भी वो सीखता है वो जुज़ की शक्ल में सीखता है और फिर जुज़ से कुल की जानिब मुकम्मल होती है। और वो जो जुज़ होती है, वो जुज़ जो सीखता है वो जुज़ वो कुल की जानिब मुकम्मल होती है, यानी उसकी बात मुकम्मल हो जाती है पूरी। इस हकीकत को माहिरीन नफ्सियात ने इंज़िमाम के तौर पर पेश किया। यानी बच्चा शुरू में डिपेंडेबल होता है, वो जो सीखता है जुज़ होता है, फिर जुज़ से होते हुए वो आखिर में कुल की जानिब बढ़ता है। इसको इंज़िमाम का उसूल कहते हैं। मिसाल के तौर पर इस तरह से बताया गया है कि बच्चा जब पाँच साल की उम्र तक पहुँचता है, जब किसी चीज़ को, तो वो उसके ऊपर अपना पूरे हाथ का पंजा रखता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, बच्चा जब पाँच साल का होता है तो कोई चीज़ वो पकड़ता है तो अपना पूरा पंजा वो उस चीज़ के ऊपर रखता है और फिर उंगलियों के साथ ये काम को सीखता है। फिर वो क्या करता है, अपनी उंगलियों को इस्तेमाल करते हुए उस काम को सीखता है जो वो काम कर रहा है। फिर बड़ा होकर पूरे हाथ का इस्तेमाल एक साथ होता है, यानी जब वो बड़ा होता है तो फिर उसको मालूम हो जाता है कि हाथ किस इस्तेमाल के लिए किस तरह इस्तेमाल करना है, उंगलियों का इस्तेमाल क्या है, वो बड़ा होने के बाद समझ जाता है। शुरुआत में वो उंगलियों के इस्तेमाल का या हाथ का इस्तेमाल किस तरह से करता है, फिर बड़ा होने के बाद किस तरह से करता है, इन दोनों में फ़र्क पाया जाता है। क्योंकि बचपन में वो डिपेंडेबल होता है, बड़ा होने के बाद वो इंडिपेंडेबल हो जाता है, यानी ख़ुद अपना आप वो काम करना सीखता है या पूरे काम का इस्तेमाल वो आसानी के साथ कर सकता है। जैसा कि देखना वो ख़ुद ब खुद कर लेता, फिर इस्तिदा लगाना, समझना, सोचना या हाथ से उठाने का कोई अमल, वज़न उठाना, ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों को इंज़िमाम कहते हैं। तो ये था इंज़िमाम का उसूल। ये उसूल के अंदर जुज़ से कुल की जानिब बच्चा बढ़ता है। नेक्स्ट है इनफरादी इख्तलाफ़ात का उसूल, प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस। ये क्या होता है, इनफरादी इख्तलाफ़ात क्या होते हैं? इस उसूल के मुताबिक हर एक बच्चे की बालिदगी अपनी शक्ल की होती है, यानी कि हर बच्चे की जो बालिदगी होती है, ग्रोथ होती है, वो अपने अपने शक्ल के, अपने अपने रवैये के हिसाब से होती है, अपने अपने वो बच्चे के ऊपर डिपेंड होता है कि किस तरह से होती है। वो अपनी शक्ल हर बच्चे के लिहाज से उसकी बालिदगी की अलग अलग होती है। इस शक्ल में इनफरादी इख्तलाफात पाई जाती है, यानी कि उसकी शक्ल में बच्चे के इनफरादी इख्तलाफात बिल्कुल हो सकते हैं। हर बच्चे में इनफरादी इख्तलाफात पाए जाते हैं, यानी उसकी नाक तो भी अलग होती है, कान तो भी अलग होता है, उसके हाथ अलग होते हैं, उनका ख़द अलग होता, उनका रंग अलग होता। तो इस तरह के इख्तलाफात, इनफरादी इख्तलाफात बच्चे के अंदर पाए जा सकते हैं। एक ही उम्र के दो बच्चों की जिस्मानी, दिमागी, समाजी बालिदगी में इनफरादी इख्तलाफात पाए जाते हैं। यहाँ मिसाल में बता रहा देखिए किस तरह से बालिदगी की अपनी शक्ल होती है या किस तरह से इनफरादी इख्तलाफात बच्चों में होते बोलते हैं। यहाँ पर बता रहा देखिए कि जिस्मानी, या तो वो जिस्मानी डिफरेंस हो सकता है उनके अंदर, या तो मेंटली डिफरेंस हो सकता है, या तो समाजी डिफरेंस हो सकता ग्रोथ के अंदर। तो इस उसूल को इनफरादी इख्तलाफात कहा जाता है। किस तरह से इनफरादी इख्तलाफात का कॉन्सेप्ट क्या है आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। फिर नेक्स्ट इसके बाद के उसूल के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद का उसूल ये है कि उमूमी से खुसूसी रद्द-अमल का उसूल, मतलब ये कि principle of general to speak, यानी आम से ख़ास का उसूल इसको कहा जाता है। इस उसूल में माहिर नफ्सियात ने ये बताने की कोशिश की है कि इंसान का रद्द अमल तजुर्बात की बुनियाद पर होता है। सबसे मेन चीज़ ये है कि इंसान का जो रद्द अमल होता है, इंसान जो रिस्पॉन्स करता है, उस रिस्पॉन्स का मेन जो डिपेंड होता है वो एक्सपेरिमेंट्स होता है, तजुर्बात होता है, तजुर्बात की बुनियाद पर ही तब्दील होता है। यानी इंसान की जो कोशिश होती है, इंसान का जो रद्द अमल होता है वो तजुर्बात की बुनियाद पर ही तब्दील होता है। ये रद्द अमल तब्दीली उमूमी से खुसूसी की तरफ होती है, यानी आम से ख़ास की तरफ होती है। इस उसूल का मतलब ये है कि आम से ख़ास की जानिब होती है। जैसा कि आपने देखा छोटा बच्चा मिट्टी को ही मुंह में डालता है। ये ये तो आप बात अच्छी तरह से जानते हैं कि बच्चा जब छोटा होता है तो वो मिट्टी को मुंह में डालता है, वो उसको पसंद भी होती है, क्योंकि ये कुदरती अमल है, एक नेचुरल अमल है। बच्चा शुरुआत में हर बच्चा यही करता है, जो आम है, ये आम चीज़ है। हर बच्चा ये चीज़ को जब छोटा होता है तो ये दोहराता है क्योंकि ये आम चीज़ है। और वक्त के साथ साथ वो मुंह में सिर्फ खाने की ही चीज़ों को रखता है, यानी बाद में जब वो बच्चा बड़ा होता है तो वो खाने की चीज़ों को डालता है, वो मिट्टी नहीं खाता, क्योंकि ये चीज़ ख़ास है, ये खुसूसी नशोनुमा कहलाती है। ये आम से ख़ास की तरफ ऐसा होता है। बच्चा जब छोटा होता है तो उसको नहीं मालूम होता है कि कौन सी चीज़ अच्छी है, कौन सी चीज़ बुरी है, उसकी तमीज़ उसको नहीं होती है, वो उसको खा खाते रहता है या उसको मुंह में डालता है। लेकिन जब बच्चा बालिग होता है, बड़ा होता है, समझदार बनता है, तो वो उन चीज़ों को नहीं खाता, जैसा कि मिट्टी हो या कोई और चीज़ें हों, वो नहीं खाता, क्योंकि ये खुसूसी नशोनुमा की तरफ पहल करता है। तो इस उसूल के अंदर, इस उसूल का मतलब ये है कि इसमें नशोनुमा जो बच्चे की आम से ख़ास की तरफ या उमूमी से खुसूसी की तरफ होती है। उसके बाद नेक्स्ट है तवारुस और माहौल के बाहमी असर का फ़र्क। ये एक इम्पॉर्टेंट उसूल है नशोनुमा के और नमो नशोनुमा के उसूलों के अंदर। उसूल ये है कि तवारुस और माहौल के बाहमी असर का उसूल। इंसान की नशोनुमा में दो ख़ास अवामिल ख़ास तौर पर शामिल होते हैं। यानी कि इंसान की नशोनुमा के अंदर ये दो जो फैक्टर होते हैं ये ख़ास तौर पर शामिल होते हैं। कौन कौन से फैक्टर? एक तवारुस और दूसरे को माहौल कहा जाता है। ये दोनों भी बच्चे की नशोनुमा के अंदर बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं अपने अपने तरीक़े से। तवारुस का मतलब वसी है, लेकिन यहाँ इस बात को समझ लेना है कि बच्चा अपने आबा व अजदाद वालिदैन से कुछ खुसूसियत के साथ पैदा होता है। बिल्कुल सही बात यह है कि बच्चा जब पैदा होता है तो वो अपनी जो हेरिडिटी होती है आबा व अजदाद की, अपने पेरेंट्स की, अपने वालिदैन की, वो खुसूसियत के साथ पैदा होता है। या तो वो ज़हीन होता है या कुछ खासियतें होती है जो वालिदैन के पास है, वो माँ के पास हो या बाप के पास हो, वो खासियतें बच्चे के अंदर ट्रांसफ़र होती है, वो हेरिडिटी की वजह से होती है। चूँकि इंसान समाज में रहते हैं और समाज लोगों के मजमूए को कहा जाता है, बिल्कुल, जिसे कुदरती और समाजी माहौल कहा जाता है। बिल्कुल इंसान माहौल के अंदर बढ़ता है, उसकी नशोनुमा माहौल के ज़रिए से भी होती है, इसकी नशोनुमा होती रहती है ना, और उसके ज़रिए जो खुसूसियात आगे है इसे तब्दील नहीं किया जा सकता। बिल्कुल माहौल भी जो है वो एक अहम फैक्टर है। माहौल के ज़रिए बच्चा बहुत कुछ सीखता है, बच्चा पीर ग्रुप के अंदर रहता है या दूसरे लोगों में मिलता है, बड़े लोगों में बैठता है, छोटों में बैठता है, तो उस माहौल के ज़रिए बच्चा कुछ आदात, कुछ आदतें वो अपने अंदर शामिल कर लेता है, रहने सहने की या कोई और कुछ खाने की, कुछ कुछ चीज़ें जो होती है बच्चा वो अपने आदत के अंदर या आदत के अंदर शामिल कर लेता है। और एक रही बात यह कि तवारुस के ज़रिए जो खुसूसियात आती है वो उसको तब्दील नहीं किया जा सकता। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है समझने की कि तवारुस से जो चीज़ें बच्चे के अंदर ट्रांसफ़र होती है उसको तब्दील नहीं कर सकते, क्योंकि वो कुदरती तौर पर होती है, नेचुरली तौर पर होती है, लेकिन माहौल के असरात से इसमें तब्दील लाई जा सकती है। यहाँ पर एक फैक्टर ये भी बता रहा कि अगर माहौल के असरात की वजह से हम उसकी हेरिडिटी के अंदर तब्दीली ला सकते हैं, इसलिए नशोनुमा को बाहमी, क्योंकि दोनों का नतीजा ही ये उसूल है। अगर तवारुस पैदाइशी खुसूसियत बच्चा पैदा हो रहा है, अगर उसके अंदर कुछ तब्दीली चाहिए तो वो तब्दीली सिर्फ माहौल के असरात की, माहौल के इफ़ेक्ट की वजह से ही बच्चे के अंदर वो तब्दीली आ सकती है। इसलिए नशोनुमा को, इसलिए इस उसूल को, इसलिए इस नशोनुमा को बाहमी असर का नतीजा कहा जाता है। यानी इसमें दोनों फैक्टर भी लाजमी है। किसी एक फैक्टर अगर कम हो जाए तो इस उसूल का डेवलपमेंट जो होता है वो सही नहीं होता। इसलिए इस उसूल के लिए, इस उसूल को मुकम्मल होने के लिए दोनों फैक्टर्स का या दोनों चीज़ों का, तवारुस और माहौल का ताल्लुक़ या बाहमी रब्त होना बिल्कुल ज़रूरी है ताकि बच्चे की नशोनुमा अच्छे से हो सके। आज की मेरी क्लास ख़त्म हुई। ये यहाँ पर principle of growth and development के तमाम जो उसूल थे वो ख़त्म हुए। और मज़ीद वीडियोस के लिए आप क्या कीजिए, हमारे टेलीग्राम चैनल को आप वहाँ से हमारे नोट्स भी हासिल कर सकते हैं या हमारे इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद वीडियोस मिल सके, ताकि आपके नॉलेज में इजाफ़ा हो सके। इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।